हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि ओपो A3X 5G फोन में आप लोग वीडियो कोल केसे कर सकते हो अगर आपके पास एक Oppo A3X 5G फोन है और इस फोन में जो है आपको वीडियो कॉल करना है अगर आपको वीडियो कॉल करना नहीं आता है गाई से आपके फोन में वीडियो कॉल नहीं हो रहे हैं फिडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजे तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते वीडियो कोल करने के लिए आपको सबसे पहले जो अपनी इस फॉन के एप्लिकेशन को ऐपन कर लेना है जिससे आप लोग कॉल करते हो open करने के बाद context का option हैगा context पे click करेंगे click करने के बाद जिस भी number पे आपको video call करना है उस number पे click कर देना है click करने के बाद यह आपर call का option होगा और right side में video का option आएगा video पे click करेंगे तो आपके phone में video call जो वो send हो जाएगा तो इसके लिए आप लोग जो mobile network को ओन कर लिजे data को ओन कर लिजे या wifi के साथ connect कर लिजे आपने phone को उसके बाद video पे click करेंगे तो video call sent हो जाएगा अगर video call नहीं जा रहा है video call आप लोग click करेंगे वीडियो पे लेकिन video call नहीं जा रहे तो इसको solve करने के लिए आपको इस phone के application पे long press करके रखना है long press करने के बाद app info का option आएगा app info पे click कर देना है click करने के बाद या पर एक option है गब permissions का तो इस permissions के option पे click करेंगे click करने के बाद या पर जितने भी permission है देख सकते बहुत सारे permission है सबको allow कर देना है allow कैसे करेंगे आपको permission पे click कर देना है click करते अगर यह don't allow पे सेट है तो आपको इसको allow access पे क्लिक करना है और back कर देना ऐसा करती है allow हो जाएगा और वीडियो को लगने लग जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने oppo a3x 5G phone में आप लोग वीडियो को लगा कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगो कोई वीडियो अगर वीडियो पसाना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजे मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए पापाई